Eyes makeup को क्रिएट करेंगे आज हम अपने हाथ पर और लैशेज़ लगाने का मेथड और जो है ग्लिटर किस तरह से अप्लाई किया जाए और कौन सा ग्लिटर सीलर से स्टिक होता है और कौन सा आ, अच्छे वाली गम से। सो सारी डिटेल आज हम सीखेंगे। अस्सलाम वालेकुम। हाय गाइस I hope आप सब लोग ठीक हो गए। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। मैं हूँ Zubi Khan. आज आप लोगों के साथ बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो लेकर आई हूँ और सारी डिटेल समझाने वाली हूँ, सब कुछ बताने वाली हूँ। अक्सर हम होता है कि मॉडल के साथ जब हम काम कर रहे होते हैं तो एक एक चीज़ को उठाकर और आप लोगों को बताने या समझाने का इतना कुछ हमें टाइम नहीं मिलता है। इस वजह से मैंने आज जो हम क्लास में सीखते हैं, जिस तरह से हम अपने हाथ पे क्रिएशन करते हैं, eye shadow, eye eyes base, sealer है, जो आईब्रो बनाने का शेप है, इंटरफेरेंस यूज़ करने का मेथड है, ग्लू, ग्लिटर, ब्रशेस, वो सारी डिटेल आज मैं आपको इस वीडियो में दे दूँगी। और मैं अपने हाथ पर एक आइज़ का पूरा जो लुक है वो क्रिएट करूँगी। हम जब बड़ी मास्टर क्लासेस लेते हैं तो वो हमें अक्सर जो आइज़ मेकअप होता है वो इस तरह से सिखाया जाता है। तो मैं तो आज मैंने वही ट्रिक आपके साथ शेयर करने की कोशिश की है। सो ये रहा मेरा आईब्रो का जो कट ब्रश है वो मैंने लेना है और उसके साथ मैंने पहले आईब्रो क्रिएट करनी है, ठीक है। आइज़ जो है आप अपने हाथ के किसी भी एरिया पे बना सकते हो जहाँ आप कंफर्टेबल हो। मुझे यहाँ पर आइज़ का जो है हिसाब किताब अच्छा लग रहा था तो मैंने इसलिए यहाँ पर बनाया, ठीक है। आईब्रो शेप बनानी है जिस तरह से आईब्रो का हमारा शेप होता है। आर्च अगर बनाना चाहो तो आर्च बना लेना, राउंड तो राउंड बना लेना, ठीक है। इसके बाद हमने स्पूली के साथ जो एक्सेस अमाउंट होता है, मतलब ज़्यादा लग गया होता है, उसे हटा देना है। आईब्रो के बाद आ जाती है बारी इंटरफेरेंस। इंटरफेरेंस हम सुनते बहुत हैं बट हमें इसका यूज़ नहीं पता होता। ये ड्राई फॉर्म में भी यूज़ होता है और वेट फॉर्म में भी। तो मैं यहाँ पर मेरे पास जो मैंने अपना कलर जो है क्रिएट करके रखा होता है ताकि जब कस्टमर होते हैं, काम ज़्यादा होता है तो हम जल्दी काम करना होता है, इस वजह से हम ये चीज़ें हम अपने साथ रखते हैं, ठीक है। इस तरह से हमने वेट करना है ब्रश को और अपने आईब्रो की जो ऊपर वाला बिल्कुल जो साइड है ना, ब्रो बोन जिसे बोलते हैं, वहाँ पर हमने ये अप्लाई करना है। और ये इतना ज़बरदस्त, इतना इसका पिगमेंट अच्छा होता है। ये शी वालों का है, आप क्रायोलान का ले लो, किसी भी किसी भी ब्रांड का ले लो, बट ये है कि अच्छे कलर चूज़ किया करो, ठीक है। ये देखो, ये लाइट गोल्ड शेड है, इतना ज़बरदस्त है। ये ब्रो बोन पे हमने लगा लिया, लाइट सा फिंगर से हमने ब्लेंड किया। उसके बाद इंटरफेरेंस का काम होता है ख़त्म। अब हमने आइज़ को करना है कंटोर, तो वो हम करते हैं, देखें ऐसा ब्लेंडिंग ब्रश लेना है छोटे साइज़ का, और मैं ऑरेंज शेड यहाँ से उठाऊंगी और आइज़ के आउटर कॉर्नर पे लगाना है। अब यहाँ पर, अब यहाँ ये आउटर कॉर्नर मेरे पास यहाँ शो हो रहा है, ठीक है। मैंने यहाँ पर कलर शेड रखना है, देन उसे ब्लेंड करना है अच्छी तरह से, ब्लेंड ब्लेंड ब्लेंड। और देखो ब्लेंड करने का तरीका मैं अभी बिल्कुल आपको स्लो से भी समझाती हूँ। कलर पहले शेड जो है अपना रख लेना है, उसके बाद ब्रश को राउंड राउंड उस कलर को आगे तक खींच के लेके जाना होता है, ठीक है। ये नहीं कि हर टाइम ब्रश को भरा और हर टाइम उसको इस तरह से ब्लेंड, ये देखो ये ब्लेंडिंग का मेथड होता है ना।
तो इस तरह से हमारी ब्लेंडिंग बहुत ज़बरदस्त हो जाती है, बहुत ही प्यारी। उसके बाद मैंने लेना है कोई भी ब्राउन शेड। ब्राउन शेड मेरे पास इस जो पैलेट में था वो मौजूद नहीं था, तो मैंने यही जो जिससे आईब्रो जो क्रिएट की थी ना, वही शेड मैंने ब्राउन लिया और पूरे जो आईलिड पर था उसे कंट्रोल कर दिया, ठीक है। दोनों शेड्स को मिक्स करके ऑरेंज को और ब्राउन को, सो इतना हसीन शेड जो है वो ब्लेंडिंग का मेरे पास मुझे मिल गया। और उसके बाद आ जाते हैं मेटेलिक शेड। मेटेलिक शेड जो होते हैं मखमली शेड यानी कि, तो वो हम फिंगर से अप्लाई करते हैं। तो मुझे यहाँ पर सिल्वर के साथ काम करना था, तो मेरे पास यहाँ पैलेट में सिल्वर भी मौजूद नहीं था, तो मैं ये इंटरफेरेंस देखें आपको मैंने ऊपर जो है वेट करके लगाना सिखाया और यहाँ मैं ड्राई फॉर्म में लगा रही हूँ। जस्ट फिंगर से इसे ले रही हूँ और अप्लाई कर रही हूँ आई बॉल एरिया पे, ठीक है। ये मेरा आई बॉल एरिया है, मैंने इस पर अप्लाई करना है और अच्छी तरह से ब्लेंड कर देना है। जितनी मुझे नीड है मैं इतना ही लगाऊंगी, ठीक है। अब आ जाती है ग्लिटर लगाने की बारी। तो ग्लिटर के लिए मैं यहाँ ले रही हूँ आईलैश ग्लू है, ट्रांसपेरेंट जो होती है, ब्लैक वाली मत ले लेना क्योंकि सारी आइज़ ख़राब हो जाएगी। उसके बाद मैंने क्या करना है, ये लगानी है और फिंगर से डेप डेप करके पूरी आई बॉल पर इसे स्प्रेड कर देना है ताकि ये अच्छे से थोड़ी सी स्टिकी हो जाए। एक दो सेकंड जब इसे छोड़ोगे तो ये थोड़ी सी स्टिकी हो जाएगी। और ये मेरे पास यहाँ पर थोड़ा सा चंकी टाइप ग्लिटर है, इसे मैंने फ्लैट ब्रश के साथ उठाकर और जो मैंने ग्लिटर लगाया है वहाँ पर हल्के हल्के से रखना है और ये उसके साथ स्टिक हो जाएगा, चिपक जाएगा और इतना प्यारा सा लुक क्रिएट हो जाएगा। सही है। अब जब आइज़ के ऊपर करोगे तो और हसीन आएगा। अभी देखो कितना प्यारा लुक हो गया। अब इसको अच्छे से पूरे जो है आई बॉल पे हमने फैला देना है। अब आ जाती है लाइनर की बारी। लाइनर के बाद हमारा जो है एक काम होता है, लाइनर हम अक्सर, मैं तो लाइनर केक लाइनर ही यूज़ करती हूँ, ठीक है, अपने पार्लर में। तो हम इसे पानी के साथ भी जो है पेस्ट बना के लगा लेते हैं मतलब, लेकिन मैं यहाँ आपको सीलर का यूज़ बताऊँगी, ठीक है। सीलर और आईलैश ग्लू या किसी भी ग्लिटर की जो ग्लू की जो फ़र्क है वो ये होता है कि उससे हमने आई बॉल पे लगाना होता है, ठीक है। ग्लिटर के लिए ये है सीलर, ग्लैमर वालों का यूज़ करती हूँ मैं, बहुत ही ज़बरदस्त है, इतना चलता है। आप ये ले लेना, दो दो सौ या ढाई सौ का मिल जाता है ये इजीली। अब मेरे को जो इसका लेना वो जस्ट वन ड्रॉप लेना है, सिर्फ वन ड्रॉप। उसके बाद मैंने इसे अच्छी तरह से मिक्स करना है। सीलर का जो काम होता है वो इतना अच्छा होता है, वो ये होता है कि जब आप पफ़ी आइज़ पे भी लगाते हो ना, तो अक्सर हम ब्यूटिशियन के साथ ये प्रॉब्लम होती है, जब हम लाइनर लगाते हैं तो कस्टमर जो आइज़ खोलते हैं वो ऊपर स्टिक हो जाता है और सारे आइज़ मेकअप की जो होती है वो ऐसी की तैसी हो जाती है। इस वजह से सीलर के साथ केक लाइनर जब भी लगाओ तो सीलर के साथ लगाना, तो बहुत ही प्यारा लुक आता है और ये डर भी ख़त्म हो जाता है कि हमारा आइज़ लुक ख़राब हो जाएगा, ठीक है। यहाँ मैंने लाइनर क्रिएट किया है, थोड़ा मोटा मोटा लाइनर लगाया है, थोड़ा सा लाइनर को इग्नोर कर देना, ठीक है। विंग लगाने का तरीका बता रही हूँ। आइज़ के जो आउटर कॉर्नर पे हम इस तरह से थोड़ी सी नोक निकालते हैं, उसके बाद उसको फिलअप कर देते हैं कलर के साथ। ठीक है, ये देखो लाइनर भी क्रिएट हो गया। उसके बाद हमने लगानी है लैशेज़ तो मैं लैशेज़ आपको यहाँ पर अप्लाई करके दिखाऊँगी और अप्लाई करने का तरीका भी बहुत आराम से समझाऊँगी। थ्री डी लैशेज़ हैं और मैंने यहाँ थोड़ा सा जो है लाइनर को इस तरह से मैश कर दिया था कि फील हो के लैशेज़ हैं, ठीक है। हमने थ्री डी लैशेज़ लेनी है, उसके ऊपर हमने ग्लू अप्लाई करना है और कॉर्नर पे ज़्यादा अच्छे से किया करो और ग्लू लगाते साथ ही स्टिक ना किया, कर दिया करो, ठीक है ना। थोड़ी सी देर इसे टाइम दिया करो, एक दो सेकंड छोड़ दिया करो ताकि ये अच्छे से थोड़ा स्टिकी सा हो जाए, थोड़ा चिपचिपा सा हो जाए, ठीक है। उसके बाद हमने अप्लाई करना है और आउटर कॉर्नर तो चलो खैर है, बट इनर कॉर्नर के बिल्कुल स्टार्ट से ना लगाया करो क्योंकि आइज़ में इतनी इरिटेट करती हैं, फिर चुभती है, इसलिए थोड़ा सा इनर साइड से छोड़ के लगाते हैं। और इस तरह से ब्रश से अप्लाई कर देंगे, थोड़ा सा प्रेस करेंगे और आउटर कॉर्नर से ऊपर उठा देंगे ताकि आइज़ हमारी खुली हुई लगे। सो यहाँ होता है हमारा लुक फाइनल और डन। आई होप आप लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल रहे और इन्फॉर्मेटिव रहे और एक एक चीज़ के बारे में डिटेल मैंने आपको देने की कोशिश की है। इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह आगे भी बहुत अच्छी अच्छी वीडियोज़ आपके लिए लेकर आऊँगी। So please like share and subscribe, please comment ज़रूर करना, अच्छा बुरा जो भी हो ज़रूर बताना। नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होती है। अल्लाह हाफ़िज़।